Hello friends, welcome to my channel. तो चलिए देखते हैं पॉलिटिकल साइंस का क्वेश्चन। आज का चौदहवां दिन है, ठीक है। तो जो हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर ले ताकि आपको नोटिफिकेशन जो है मिलता रहे, ठीक है। तो आइए देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन। करें किसी भाषा को शास्त्रीय भाषा का दर्जा देने हेतु कुछ मानक तय किए गए हैं, निम्नलिखित में से वह कौन सा मानक है, ठीक है, मानक कौन सा है जिसके आधार पे शास्त्रीय भाषा भारत में जो भी भाषा है उसको दिया जा सकता है। तो पहला कथन यहाँ पे है, पंद्रह सौ से दो हज़ार वर्ष पुराने ग्रंथों में दर्ज इतिहास की पौराणिकता हो, भाषा के प्राचीन ग्रंथ एवं साहित्य हो जिन्हें पीढ़ी दर पीढ़ी अमूल्य माना जाता रहा हो। तीसरा है, भाषा की मौलिक साहित्य परंपरा हो जो दूसरे भाषा समुदाय से उधार ना ली गई हो, ठीक है। तो यहाँ पे तीनों कथन जो है ना वो सही है, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। वन टू एंड थ्री तीनों कथन सही है। तो आइए इसका डिस्क्रिप्शन देखते हैं। शास्त्रीय भाषाएं। वर्ष 2004 में भारत सरकार ने शास्त्रीय भाषा के नाम से एक अलग वर्ग बनाने का निर्णय किया। इसके अंतर्गत वर्ष 2006 में किसी भाषा को शास्त्रीय भाषा का दर्जा देने हेतु कुछ मानक तय किए गए। अब मानक क्या है, वही है पंद्रह सौ से 2000 वर्ष पुराने ग्रंथों में दर्ज इतिहास की पौराणिकता हो, भाषा के प्राचीन ग्रंथ एवं साहित्य हो जिन्हें पीढ़ी दर पीढ़ी अमूल्य माना जाता रहा हो, भाषा की मौलिक साहित्य परंपरा हो जो दूसरी भाषा समुदाय से उधार ना ली गई हो। शास्त्रीय भाषा के दर्जे के लाभ। कर संबंधित भाषा के लिए एक उत्कृष्ट केंद्र स्थापित करने के लिए सरकार द्वारा वित्तीय सहायता प्रदान की जाती है। उस भाषा से संबंधित दो गणमान्य व्यक्तियों को पुरस्कार दिए जाने का मार्ग प्रशस्त हो जाता है। केंद्रीय विश्वविद्यालय में शास्त्रीय भाषाओं के लिए पेशेवर पीठ प्रोफेशनल बेंच की स्थापना की जा सकती है। अब तक छः भाषाओं को शास्त्रीय भाषा का दर्जा प्राप्त हो चुका है। तो वो छः कौन कौन है थोड़ा देखते हैं। कह रहा तमिल 2004 में, संस्कृत 2005 में, तेलुगु को मिला है 2008 में, कन्नड़ को मिला है 2008 में, मलयालम को मिला है 2013 में और ओडिया को मिला है 2014 में। आइए देखते हैं आज का दूसरा क्वेश्चन। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। करा गुजरात के महान कवि श्री नर्मद अठारह सौ तैंतीस से छियासी ने सर्वप्रथम हिंदी को राष्ट्रभाषा बनाए जाने का विचार प्रस्तुत किया था। फिर है दूसरा, वर्ष 1918 में बाल गंगाधर तिलक ने हिंदी भाषा को भारत की राजभाषा होने की घोषणा की थी। तीसरा है, भाषा के आधार पर गठित होने वाला पहला राज्य आंध्र प्रदेश है। फिर चौथा है, छियानवे संविधान संशोधन विधेयक 2011 द्वारा उड़िया भाषा का नाम बदलकर ओडिया कर दिया गया। तो यहाँ पे जितने भी कथन हैं सारे कथन सही ही होने चाहिए, ठीक है, ऑप्शन डी करेक्ट होगा।
आइए देखते हैं महत्वपूर्ण तथ्य। करा है गुजरात के महान कवि श्री नर्मद ने सर्वप्रथम हिंदी को राष्ट्रभाषा बनाए जाने का विचार प्रस्तुत किया था। वर्ष 1918 में बाल गंगाधर तिलक ने हिंदी भाषा को भारत की राजभाषा होने की घोषणा की थी। संविधान सभा द्वारा अंगीकृत संविधान हिंदी में न होकर केवल अंग्रेजी भाषा में था। भाषा के आधार पर गठित होने वाला पहला राज्य आंध्र प्रदेश है। फिर है भारत के जम्मू एवं कश्मीर राज्य में उर्दू को प्रथम राजभाषा का स्थान प्राप्त है। मेघालय, मिजोरम एवं नागालैंड की राजभाषा अंग्रेजी है, लेकिन यह भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल नहीं है। कर छियानवे संविधान संशोधन विधेयक 2011 द्वारा उड़िया भाषा का नाम बदलकर ओडिया कर दिया गया। अंठानवे संविधान संशोधन द्वारा अनुच्छेद तीन सौ चौरानवे ए जोड़कर संविधान का हिंदी भाषा में अनुवाद उपलब्ध कराया गया। आगे देखते हैं, केंद्रीय सतर्कता आयोग के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ठीक है, तो हिंदी भाषा खत्म हो गया। आज है केंद्रीय सतर्कता आयोग और सूचना आयोग से भी रिलेटेड क्वेश्चन है। करा केंद्रीय सतर्कता आयोग जिसको बोलते हैं सेंट्रल विजिलेंस कमीशन, केंद्र सरकार में भ्रष्टाचार रोकने के लिए एक प्रमुख संस्था है। सन उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी में केंद्र सरकार द्वारा पारित एक प्रस्ताव के अंतर्गत इसका गठन हुआ था। सितंबर 2006 में संसद द्वारा पारित एक विधि द्वारा इसे सांविधिक दर्जा स्टैट्यूटरी स्टेटस दिया गया है। तो यहाँ पे ध्यान देना है कि पहला कथन तो सही है, दूसरा भी सही है, तीसरा है कि ये 2003 में संसद द्वारा गठित एक विधि द्वारा इसे सांविधिक दर्जा दिया गया था। ठीक है ना, तो ये संवैधानिक दर्जा प्राप्त किए हुए था ना सांविधिक किए हुए था, लेकिन 2003 में कर लिया, ये भी ध्यान देना है। बीच में आपको वो भी दिखेगा। करा केंद्रीय सतर्कता आयोग केंद्र सरकार में भ्रष्टाचार रोकने के लिए एक प्रमुख संस्था है। करा सन उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी में केंद्र सरकार द्वारा पारित एक प्रस्ताव के अंतर्गत इसका गठन हुआ था। भ्रष्टाचार को रोकने पर बनाई गई संथानम समिति उन्नीस सौ बासठ चौंसठ की संस्था पर इसका गठन भ्रष्टाचार रोकने से संबंधित सुझाव देने के लिए हुआ था। कर इस प्रकार मूलतः केंद्रीय सतर्कता आयोग न तो एक सांविधिक संस्था है नहीं संवैधानिक, लेकिन अब सांविधिक संस्था ये बना है वही 2003 के अनुसार, तो ये ध्यान में रखना है, यहाँ पे इसको गलत कर सकते हैं। निम्नलिखित में कौन सा कथन गलत है? तो चारों में ढूंढते हैं। करा केंद्रीय सतर्कता आयोग एक बहुसदस्यीय निकाय है जिसमें एक प्रमुख केंद्रीय सतर्कता आयुक्त या अध्यक्ष बोल सकते हैं व दो अन्य सतर्कता आयुक्त सदस्य के रूप में होते हैं। करा इनकी नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा एक तीन सदस्यीय समिति के अनुशंसा पर होती है। इनका कार्यकाल छः वर्ष या पैंसठ वर्ष की आयु तक जो भी पहले हो तक होता है। करा केंद्रीय सतर्कता आयुक्त के वेतन भत्ते व अन्य सेवा शर्तें संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष के समान होती है।
तो इसका कार्यकाल जो है ये चार वर्ष होता है, ना कि छः वर्ष होता है, ठीक है, ये ध्यान देना है। तो ऑप्शन सी यहाँ पे सही हुआ क्योंकि यही कथन गलत है, बाकी कथन जितने भी हैं सारे सही हैं। आगे देखते हैं केंद्रीय सर्तकता आयोग की संरचना। कह केंद्रीय सर्तकता आयोग एक बहुसदस्यीय निकाय है जिसमें एक प्रमुख केंद्रीय सर्तकता आयुक्त अध्यक्ष व दो अन्य सर्तकता सदस्य के रूप में होते हैं। इनकी नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा एक तीन सदस्यीय समिति की अनुशंसा पर होती है। समिति के प्रमुख प्रधानमंत्री व अन्य सदस्य लोकसभा में विपक्ष के नेता व केंद्रीय गृह मंत्री होते हैं। इनका कार्यकाल चार, चार वर्ष अथवा पैंसठ वर्ष की आयु तक जो भी पहले हो तक होता है, ठीक है। आगे देखते हैं केंद्रीय सर्तकता आयुक्त के वेतन भत्ते व अन्य सेवा शर्तें संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष के समान होती है। केंद्रीय सर्तकता आयुक्त अपने कार्यकाल के पश्चात केंद्र अथवा राज्य सरकार के किसी भी पद पर नियुक्त नहीं हो सकता है। अगला है निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? केंद्रीय सर्तकता आयोग का अपना सचिवालय, मुख्य तकनीकी परीक्षक शाखा तथा विभागीय जांच के लिए आयुक्तों की एक शाखा होगी। दूसरा है सीडीआई मतलब कमिश्नर फॉर डिपार्टमेंटल इंक्वायरीज, जांच अधिकारियों के रूप में कार्य करते हैं। तो यहाँ पे दोनों कथन जो है सही है, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। आगे देखते हैं संगठन। करा केंद्रीय सर्तकता आयोग का अपना सचिवालय, मुख्य तकनीकी परीक्षक शाखा तथा विभागीय जांच के लिए आयुक्त की एक शाखा होगी। तब सचिवालय क्या है? तो सचिवालय में एक सचिव, संयुक्त सचिवगण, उप सचिवगण, अपर सचिवगण तथा कार्यालय कर्मचारी होंगे। करा मुख्य तकनीकी परीक्षक शाखा। करा मुख्य तकनीकी परीक्षक संगठन सीबीसी की तकनीकी शाखा है जिसमें मुख्य अभियंता जिनका पदनाम मुख्य तकनीकी परीक्षक होता है तथा सहायक अभियंता स्टाफ होते हैं। करा विभागीय जांचों के लिए आयुक्त सीडीआई। करा सीडीआई जांच अधिकारियों के रूप में कार्य करते हैं जो कि लोक सेवकों के विरुद्ध विभागीय कार्रवाइयों की मौखिक जांच पड़ताल करते हैं, ठीक है। तो आइए देखते हैं एक सौ छत्तीसवां क्वेश्चन मतलब क्या इसका छठा क्वेश्चन। केंद्रीय सर्तकता आयोग भ्रष्टाचार निवारण अधिनियम उन्नीस सौ अठासी के अंतर्गत निम्नलिखित किस या किन श्रेणियों से संबंधित अधिकारियों के विरुद्ध किसी भी शिकायत की जांच करता है? कर भारत सरकार के ग्रुप ए कर्मचारी एवं अखिल भारतीय सेवा के अधिकारी। दूसरा है केंद्र सरकार के प्राधिकरणों के निर्दिष्ट स्तर के अधिकारी। कर केंद्र सरकार या इसके प्राधिकरण के कोई भी कर्मचारी। तो इस प्रकार से आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन डी यहाँ पे करेक्ट है और यहाँ तीनों कथन यहाँ पे सही है, ऑप्शन डी सही हो जाएगा। आइए देख लेते हैं करा केंद्रीय सर्तकता आयोग के कार्य। करा केंद्र सरकार के निर्देश पर ऐसे किसी विषय की जांच करना जिसमें केंद्र सरकार या इसके प्राधिकरण के किसी कर्मचारी द्वारा भ्रष्टाचार निवारण अधिनियम उन्नीस सौ अट्ठासी के अंतर्गत कोई अपराध किया गया हो। करा निम्नलिखित श्रेणियों से संबंधित अधिकारियों के विरुद्ध किसी भी शिकायत की जांच करना जिसमें उस पर भ्रष्टाचार निवारण अधिनियम उन्नीस सौ अट्ठासी के अंतर्गत किसी अपराध का आरोप हो, भारत सरकार के और अब यहाँ पे डैश है, सॉरी, ठीक है ना, यहाँ पे हो के बाद कर भारत सरकार के ग्रुप ए कर्मचारी एवं अखिल भारतीय सेवा के अधिकारी तथा दूसरा, ठीक है, ये पहला था, दूसरा है केंद्र सरकार के प्राधिकरणों के निर्दिष्ट स्तर के अधिकारी। अब है भ्रष्टाचार निवारण अधिनियम उन्नीस सौ अठासी के तहत अपराधों की जांच से संबंधित दिल्ली विशेष पुलिस बल के कामकाज की देखरेख करना है। कर जांच के दौरान निर्देश देना तथा की गई जांच की समीक्षा करना है। कर भ्रष्टाचार निवारण अधिनियम उन्नीस सौ अठासी के अंतर्गत मुकदमा चलाने हेतु संबंधित प्राधिकरणों को दिए गए लंबित प्रार्थना पत्रों की समीक्षा करना। करा केंद्र सरकार और इसके प्राधिकरणों को ऐसे किसी मामले में सलाह देना। करा केंद्र सरकार के मंत्रालयों व प्राधिकरणों के सतर्कता प्रशासन पर नजर रखना। लोकहित उद्घाटन तथा सूचक की सुरक्षा से संबंधित संकल्प के अंतर्गत प्राप्त शिकायतों की जांच करना तथा आयुक्त कार्रवाइयों की अनुशंसा करना। केंद्रीय सूचना आयोग की स्थापना कब की गई थी? अब सूचना आयोग में प्रवेश कर गए हैं। तो केंद्रीय सूचना आयोग की जो है स्थापना की गई थी, ये सेट का इजी क्वेश्चन सबसे है, 2005 ईस्वी में। आगे देखते हैं, करा केंद्रीय सूचना आयोग जिसको बोलते हैं सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन, केंद्रीय सूचना आयोग की स्थापना वर्ष कब, वर्ष 2005 में केंद्र सरकार द्वारा की गई थी। इसकी स्थापना सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 के अंतर्गत शासकीय राज, राजपत्र अधिसूचना के माध्यम से की गई थी। इस प्रकार यह एक संवैधानिक निकाय नहीं है। केंद्रीय सूचना आयोग के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। करा इस आयोग में एक मुख्य आयुक्त एवं अन्य सूचना आयुक्त होते हैं जिनकी संख्या पंद्रह से अधिक नहीं होनी चाहिए। दूसरा है, सभी सूचना आयुक्तों की नियुक्ति प्रधानमंत्री द्वारा एक समिति की सिफारिश पर की जाती है। तीसरा है, केंद्रीय सूचना आयोग का अध्यक्ष एवं सदस्य बनाने वाले सदस्यों में सार्वजनिक जीवन का पर्याप्त अनुभव होना चाहिए। तो ध्यान देना है कि यहाँ पे आंसर होगा, इस आयोग में एक मुख्य आयुक्त एवं अन्य सूचना आयुक्त होते हैं जिनकी संख्या दस से अधिक नहीं होती है। कर सभी सूचना आयुक्तों की नियुक्ति प्रधानमंत्री द्वारा एक समिति की सिफारिश पर होती है, नहीं यह राष्ट्रपति के द्वारा होता है। कर केंद्रीय सूचना आयोग का अध्यक्ष एवं सदस्य बनने वाले सदस्यों में सार्वजनिक जीवन का पर्याप्त अनुभव होना चाहिए, ये कथन सही है। ऑप्शन बी यहाँ करेक्ट हो जाएगा। सॉरी, कितने कथन सही है तो एक ही है ना, तो केवल एक सही होगा, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, एक ओनली सही है। तो केंद्रीय सूचना आयोग की संरचना, इस आयोग में एक मुख्य आयुक्त एवं अन्य सूचना आयुक्त होते हैं जिनकी संख्या दस से अधिक नहीं होनी चाहिए। पहला कथन गलती था, वहाँ पंद्रह था। फिर है सभी सूचना आयुक्तों की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा एक समिति की सिफारिश भी होती है, ना कि प्रधानमंत्री के पर की जाती है। इस समिति में प्रमुख रूप से प्रधानमंत्री, लोकसभा में विपक्ष का नेता एवं प्रधानमंत्री द्वारा मनोनीत एक कैबिनेट मंत्री शामिल होता है। करें केंद्रीय सूचना आयोग का अध्यक्ष एवं सदस्य बनने वाले सदस्यों में सार्वजनिक जीवन का पर्याप्त अनुभव होना चाहिए तथा उन्हें विधि, विज्ञान एवं तकनीकी, सामाजिक सेवा, प्रबंधन, पत्रकारिता, जनसंचार या प्रशासन आदि का विशिष्ट ज्ञान होना चाहिए। आगे देखते हैं, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कर मुख्य सूचना आयुक्त एवं अन्य आयुक्त छः वर्ष या पैंसठ वर्ष की आयु दोनों में से जो भी पहले हो तक पद पर बने रह सकते हैं। दूसरा है मुख्य सूचना आयुक्त के वेतन भत्ते एवं अन्य सेवा शर्तें मुख्य निर्वाचन आयुक्त के समान होते हैं। तो यहाँ पे ध्यान देना है कि छः वर्ष की जगह पे पाँच वर्ष होगा, ठीक है, बाकी पैंसठ वर्ष सही है। तो पहला कथन तो गलती हो गया, ढूंढना है सत्य, दूसरा कथन सही है, इसलिए केवल दो आंसर होगा ऑप्शन बी, ठीक है। कह रहा है कार्यकाल एवं सेवा शर्त, मुख्य सूचना आयुक्त एवं अन्य आयुक्त पाँच वर्ष या पैंसठ वर्ष की आयु दोनों में से जो भी पहले हो तक पद पर बने रह सकते हैं, उन्हें पुनर्नियुक्ति की पात्रता नहीं होती है। राष्ट्रपति मुख्य सूचना आयुक्त एवं अन्य आयुक्तों को निम्न प्रकार से उनके पद से हटा सकता है। यदि वे दिवालिया हो गए हैं, यदि उन्हें नैतिक चरित्रहीनता से संबंधित किसी अपराध के विषय में दोषी करार दिया गया हो राष्ट्रपति की नज़र में, करें यदि वे अपने कार्यकाल के दौरान के अतिरिक्त लाभ के पद पर कार्य कर रहे हों। आगे है यदि वे राष्ट्रपति की नज़र में शारीरिक या मानसिक रूप से अपने दायित्वों का निर्वहन करने में अक्षम हों। कर वे किसी ऐसे लाभ को प्राप्त करते हुए पाए जाते हैं जिससे उनका कार्य या निष्पक्षता प्रभावित होती हो। मुख्य सूचना आयुक्त के वेतन भत्ते एवं अन्य सेवा शर्तें मुख्य निर्वाचन आयुक्त के समान होते हैं। कर इसी प्रकार अन्य सूचना आयुक्तों के वेतन भत्ते एवं सेवा शर्तें निर्वाचन आयुक्त के समान होते हैं। उनके सेवा काल में उनके वेतन भत्तों एवं अन्य सेवा शर्तों में कोई भी अलाभकारी परिवर्तन नहीं किया जा सकता है। कितने युग्म सुमेलित हैं? आयोग मंत्रालय अंतर्गत कर केंद्रीय सूचना आयोग, संघ लोक सेवा आयोग, क्षेत्रीय परिषद, राष्ट्रीय मानवाधार मानवाधिकार आयोग। तो केंद्रीय सूचना आयोग में होगा क्रमिक मंत्रालय, संघ लोक सेवा में होगा भी क्रमिक मंत्रालय, तो यहाँ पे गृह मंत्रालय है इसीलिए गलती है। क्षेत्रीय परिषद, क्षेत्रीय परिषद में होगा गृह मंत्रालय, लेकिन यहाँ क्रमिक मंत्रालय, यानी एक दूसरे को रिवर्स यदि हम ये दोनों को करते हैं तो सही हो जाता है। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग ये गृह मंत्रालय के अंतर्गत है, पहला है, पहला और दूसरा सही हो रहा है। तो कितने युग्म सुमेलित हो गए? दो केवल, तो ऑप्शन बी हो जाएगा, ठीक है। फिर से इसको देख सकते हैं कि केंद्रीय सूचना आयोग क्रमिक मंत्रालय, संघ लोक सेवा आयोग गृह मंत्रालय, क्षेत्रीय परिषद, सॉरी केंद्रीय सूचना आयोग क्रमिक मंत्रालय, संघ लोक सेवा आयोग भी क्रमिक मंत्रालय है, और क्षेत्रीय परिषद जो होगा गृह मंत्रालय होगा, और राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग ये भी गृह मंत्रालय होगा। तो इस प्रकार से यहाँ पे केवल दो ही ठीक है, ठीक है ना। आगे देखते हैं।
तो राष्ट्रीय आयोग या केंद्रीय निकाय तथा संबंधित मंत्रालय। तो केंद्रीय सूचना आयोग क्रमिक मंत्रालय के अंतर्गत आता है, वित्तीय आयोग वित्त मंत्रालय वित्त मंत्रालय के अंतर्गत आता है, संघ लोक सेवा आयोग कार्मिक मंत्रालय के अंतर्गत आता है, अंतर्राज्यीय परिषद गृह मंत्रालय के अंतर्गत, कर्मचारी चयन आयोग कार्मिक मंत्रालय, राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग जो है सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय के अंतर्गत, राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग जो है जनजातीय मामलों के मंत्रालय, अच्छा ठीक है, यहीं पे बीच में यहाँ पे क्रॉस कीजिए, तो ये जनजातीय मामलों के मंत्रालय के अंतर्गत आता है राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग। ठीक है, आगे देखते हैं। केंद्रीय सर्तकता आयोग क्रमिक मंत्रालय के अंतर्गत, क्षेत्रीय परिषद है गृह मंत्रालय के अंतर्गत, केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो कार्मिक मंत्रालय के अंतर्गत, केंद्रीय अनुसंधान एजेंसी गृह मंत्रालय के अंतर्गत, भाषाई अल्पसंख्यक संस्थान के आयुक्त गृह मंत्रालय के अंतर्गत, बाल अधिकारों के संरक्षण हेतु राष्ट्रीय आयोग जो है ये आएगा महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के अंतर्गत, और पिछड़े वर्गों के लिए राष्ट्रीय आयोग जो है सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय के अंतर्गत आएगा। विकलांग व्यक्तियों के लिए केंद्रीय आयुक्त जो होता है सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय के अंतर्गत आता है। केंद्रीय समाज कल्याण बोर्ड जो है, सॉरी ये दोनों एक जगह आ गया ना, यह है महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के अंतर्गत। उत्तर पूर्व परिषद जो है उत्तर पूर्व क्षेत्र विकास मंत्रालय के अंतर्गत। केंद्रीय प्रशासनिक न्यायाधिकरण जो है ये भी क्रमिक मंत्रालय के अंतर्गत। और अल्पसंख्यक का राष्ट्रीय आयोग जो है अल्पसंख्यक मामलों के मंत्रालय के अंतर्गत। फिर है राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग जो गृह मंत्रालय के अंतर्गत आता है। साथ ही में है राष्ट्रीय महिला आयोग जो महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के अंतर्गत आता है। तो आज हमने देख लिया दस क्वेश्चन पॉलिटिकल साइंस से। तो मिलते हैं अगले दिन ज्योग्राफी के क्वेश्चन के साथ। तब तक हमारे चैनल पर बने रहें, वीडियो देखते रहें, ठीक है। और यदि कंटेंट अच्छा लगता है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।